ज़ीरो ऑयल कुकिंग का ट्रेंड तो आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। हर जगह बस एक ही बात चल रही है, बिना तेल के खाना बनाना। क्या ये पॉसिबल है? बोला जाता है तेल में कोई टेस्ट नहीं होता, मगर तब भी हम तेल का यूज़ करते हैं। लेकिन आज मैं इसका टेस्ट करने वाली हूँ, क्या बिना तेल के हम खाना बना सकते हैं कि नहीं। यहाँ पर मैं बना रही हूँ मटर पनीर, वो भी बिना तेल के। पहली बार तो सुनकर ही ऐसा लगा कि ये बनेगा या नहीं। तो मैंने पैन रखा, उसमें थोड़ा सा जीरा डाला, उसके बाद उसको अच्छे से भुनने दिया और फिर उसमें डाल दिया प्याज। प्याज डालने के बाद मुझे ऐसा लगा कि प्याज जल ना जाए, लेकिन प्याज ने जब पानी छोड़ा तो मैंने उसके ऊपर एक चम्मच और पानी ऐड कर दिया ताकि प्याज लगे ना। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिकी पैन लिया था और फिर मैं पानी को पोर किए जा रही थी बार बार, लेकिन तेल का एक बार ही मैंने यूज़ नहीं किया। एक पॉइंट पर तो आके मुझे लगा कि भाई प्याज लग रही है क्योंकि ब्राउन हो रही है तो मुझे थोड़ा सा ऑयल डाल ही देना चाहिए। लेकिन फिर मैंने सोचा ऑयल तो डालना ही नहीं है तो मैं ऑयल के बारे में सोच ही क्यों रही हूँ। प्याज होने के बाद मैंने उसमें तुरंत टमाटर डाल दिए। टमाटर को अच्छे से मैंने मैश करा दो मिनट तक। उसके बाद इसमें मिर्च मसाले डाल दिए जैसे कि नमक, हल्दी, धनिया और मिर्च। चार चीज़ें डालने के बाद मैंने उसको और अच्छे से पकाया बहुत, जब तक कि उसने अपना कलर नहीं छोड़ दिया, फ्लेवर नहीं छोड़ दिया। फिर बीच में मैंने उसमें पानी भी ऐड किया पकाने के लिए अच्छे से। काफ़ी अच्छी तरह पकाने के बाद मैंने बीच बीच में जाकर चेक किया कि कहीं लग तो नहीं रहा, लग तो नहीं रहा। लेकिन जैसे ही मसाला थोड़ा पकने लगा तो मैंने सोचा चलो थोड़ा सा टेस्ट करके देखती हूँ कि ये है कैसा, क्योंकि मुझे डाउट तो बहुत था कि इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, बट ट्रस्ट मी गाइस इसका टेस्ट लाजवाब था। ये मसाला आप इस स्टेज पर भी खा सकते हो रोटी के साथ, बहुत मज़ा आएगा। फिर मैंने इसमें मटर ऐड कर दिया। मटर ऐड करने के बाद मुझे लगा बस अब तो ये लग ही जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि तेल हमेशा खाने को नीचे लगने से बचाता है, ये हम सब बचपन से सुनते आ रहे हैं, लेकिन पानी भी बचा सकता है, ये मुझे आज पता चला। बाहर से पनीर आ चुका था। वैसे तो मैं बोलूँगी पैक पनीर नहीं यूज़ करना चाहिए, लेकिन हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं था, इसलिए मैंने यही पनीर मंगाया और डाल दिया अपने पैन के अंदर छोटे-छोटे पीस करके। और फिर मैंने इसको 10 से 15 मिनट तक पकने दिया कवर करने के बाद। फिर मैंने इसको 10 से 15 मिनट पकने दिया, पैन को कर दिया था लिड से कवर। उस, उसके बाद वेट करी थी कि जल्दी से पके, क्योंकि खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही थी, इसलिए मैं वेट कर रही थी। साथ ही साथ में बगल में चाय बन रही थी जो कि नीचे गिर चुकी थी। वेल, फिर मैंने चाय सबको सर्व करी। उसके बाद मेरी पनीर मटर की सब्जी भी बन चुकी थी, बस उसको टेस्ट करना रहता था। गाइस ट्रस्ट मी, इस सब्जी का टेस्ट लाजवाब था, पता ही नहीं चल रहा था कि इसमें तेल है भी या नहीं। अब तो मैं यही सलाह दूंगी कि ज़ीरो ऑयल कुकिंग भी पॉसिबल है। हमारे अंदर जितनी भी बीमारियां होती हैं ना, ज़्यादा ऑयल से ही होती है। तो मैं इस रेसिपी के बाद आपको यही सजेस्ट करूंगी कि ऑयल बिल्कुल छोड़ दो, क्योंकि आज से मैं भी ऑयल छोड़ने वाली हूँ इस रेसिपी के बाद। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट से बताना। मिलते हैं शाम छः बजे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye guys, love you all.